हेलो नमस्कार साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको Class 12th Political Science यानी कि राजनीतिक शास्त्र के इंटरनेट मॉडल सेट पाँच के जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है सबको सॉल्व करने वाले हैं। इसी वजह से आप लोग इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देखेंगे। इसका जो प्रथम क्वेश्चन है वो है कि इस समय भारत में कौन सी दल व्यवस्था मौजूद है। देखिए ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा क्योंकि ये आपके अंतिमा मॉडल सेट है। इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा आपको बहुदलीय व्यवस्था, एक दल नहीं बहुत सारे दल है अभी वर्तमान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ इकहत्तर में बने महागठबंधन का ध्येय क्या था? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको इंदिरा हटाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किन्हें वामपंथी पार्टियों की कोटि में रखा जा सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की संविधान सभा का गठन किस योजना के आधार पर हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कैबिनेट मिशन योजना के आधार पर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान निर्मात्री सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ पचहत्तर में किस आधार पर आपातकाल की घोषणा की गई थी? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको आंतरिक गड़बड़ी होगा, इसका सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान निर्मात्री सभा में प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने संपूर्ण क्रांति का आवाहन किया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जयप्रकाश नारायण जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्राप्त है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको छः। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन मौलिक अधिकार नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा संपत्ति का अधिकार, ये हटा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कानून का समान संरक्षण वाक्य कहाँ से लिया गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वयस्क मताधिकार से तात्पर्य है, क्या तात्पर्य है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको अठारह वर्ष के वयस्कों को मताधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिनिधि लोकतंत्र का आधार है, क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लोकसभा। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रतिनिधि सरकार की प्रमुख विशेषताएं हैं कौन सा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको संघात्मक सरकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुख्य चुनाव आयुक्त तथा अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको राष्ट्रपति के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल कितना होता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक, जो भी पहले हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के प्रधानमंत्री क्या होते हैं?
तो भारत के प्रधानमंत्री जो है ना ये नियुक्त होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अधीन भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको अनुच्छेद इकसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में राष्ट्रपति की स्थिति है किसके समान है? भारत में राष्ट्रपति की स्थिति तो ब्रिटिश महारानी के समान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्यसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु क्या है? कहते राज्यसभा के सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको तीस वर्ष से कम न हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में उपराष्ट्रपति का निर्वाचन किया जाता है किसके द्वारा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उस निर्वाचन मंडल द्वारा जो राष्ट्रपति को चुनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है राज्यसभा में के कोरम के लिए निर्धारित संख्या है कितना है निर्धारित संख्या? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको पच्चीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको पाँच सौ बावन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्यसभा का सभापति कौन हो सकता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपराष्ट्रपति पदेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा कहते हैं कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं का कार्यकाल कितना है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको पाँच वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ग्यारहवीं अनुसूची। नेक्स्ट क्वेश्चन है विधानसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए कितनी उम्र आवश्यक है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको पच्चीस वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी भी राज्य की विधानसभा की अधिकतम अनुज्ञेय सदस्य सीमा है कितना है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको पाँच सौ सदस्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विधान परिषद का सदस्य निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम उम्र है कितना न्यूनतम उम्र है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको तीस वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के किसी विषय पर विधान बनाने की शक्ति देता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको अनुच्छेद दो सौ उनचास। नेक्स्ट क्वेश्चन है आ, भारत के संविधान में पहला संविधान संशोधन किस वर्ष हुआ? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको उन्नीस सौ इक्यावन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संवैधानिक विषय पर निर्णय देने के लिए सर्वोच्च न्यायालय के कम से कम कितने न्यायाधीशों की बेंच होनी चाहिए? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बलवंत राय मेहता समिति प्रतिवेदन में पंचायती राज संस्थाओं को कितने स्तरों पर करने का सुझाव दिया गया? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको त्रिस्तरीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस दल ने हिंदी विरोधी आंदोलन का संचालन किया था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डीएमके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाबरी मस्जिद का विध्वंस किस वर्ष में हुआ था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको उन्नीस सौ बिरानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संघ में अवशिष्ट अधिकार हैं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको केंद्र के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत प्रभुसत्ता संपन्न राज्य है क्योंकि इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपको उसका दायित्व है कि वह अंतर्राष्ट्रीय शांति व सुरक्षा में रख रखाव में योगदान दे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान के किस संशोधन ने मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको उन्नीस सौ छिहत्तर का बयालीसवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत मुख्यतः एकात्मक राज्य है, इस विचार के प्रतिपादक हैं कौन है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको D D Basu. Next question है, संघात्मक ढांच ढांचे के लिए अपरिहार्य लक्षण है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको उपयुक्त तीनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की प्रेरणा किस देश से ली गई? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन समवर्ती सूची का विषय है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का सुझाव किस समिति ने दिया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बलवंत राय मेहता समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज संस्थाओं को कितने कार्य सौंपे गए? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको उनतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान संशोधन की प्रक्रिया का वर्णन किया गया किस अनुच्छेद में? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केशवानंद भारती विवाद में सर्वोच्च न्यायालय ने किस विषय पर निर्णय दिया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको संसद मौलिक अधिकारों में संशोधन नहीं हो सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑन लिबर्टी पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको J S Mill. Next question है कि मनुष्य स्वतंत्र उत्पन्न होता है किंतु सर्वत्र वह बंधनों में बंधा हुआ है, किसने कहा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको रूसो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लेटो ने न्याय शब्द, प्लेटो ने न्याय शब्द का प्रयोग किस अर्थ में किया? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको कानूनी न्याय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस आधार पर एक देश की नागरिकता प्राप्त की जा सकती है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय नागरिकता अधिनियम कब पारित किया गया? तो my dear students, हमने 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को अभी तक में सॉल्व किए हैं, 50 क्वेश्चन को और सॉल्व करना है। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। और इनमें से जितना आपका सही हुआ है ना आप हमें कमेंट में बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय नागरिकता अधिनियम कब पारित किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको 1955। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व अहिंसा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको अक्टूबर दो अक्टूबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2003 के बिरानवे संशोधन में भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषा जोड़ी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डोगरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा M S Swaminathan. Next question है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको हेग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंजाब में सैनिक कार्यवाही उन्नीस सौ चौरासी में किसकी हत्या का कारण बनी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको इंदिरा गांधी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1966 का ताशकंद समझौता किन देशों के बीच हुआ? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको भारत पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2009 का जलवायु सम्मेलन कहाँ हुआ था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको कोपेनहेगन में। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुरक्षा परिषद के कितने सदस्यों को निशेषाधिकार प्राप्त है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको पंद्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन दक्षेस का सदस्य नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको इंडोनेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ चौहत्तर में भारत में अपना पहला परमाणु परीक्षण कहाँ किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको पोखरण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुंदरलाल बहुगुणा का संबंध इनमें से किससे है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको चिपको आंदोलन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1955 का बांगडुंग सम्मेलन कहाँ हुआ था?
इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इंडोनेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में लौह पुरुष के रूप में कौन जाने जाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सरदार वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का एक विशिष्ट अभिकरण है कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको संयुक्त राष्ट्र संघ का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस राज्य का निर्माण भाषा के आधार पर नहीं हुआ था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वर्ष पश्चिमी राष्ट्रों को नाटो की स्थापना की थी? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको उन्नीस सौ उनचास। नेक्स्ट क्वेश्चन है गुट निरपेक्ष सम्मेलन के प्रथम शिखर सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको मार्शल टीटो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शीत युद्ध के दौरान जर्मनी का एकीकरण किस वर्ष में हुआ था? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको अक्टूबर 1990। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय अणु ऊर्जा अभिकरण की स्थापना कब हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको उन्नीस सौ सत्तावन। नेक्स्ट क्वेश्चन है सूचना का अधिकार कानून किस वर्ष लागू हुआ था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 2005। नेक्स्ट क्वेश्चन है बांग्लादेश एक स्वतंत्र देश किस वर्ष हुआ? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको उन्नीस सौ इकहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो ये सिंपल क्वेश्चन है, इसी वजह से हम इसका आंसर बिल्कुल नहीं देने वाले हैं। आप हमें बताएंगे कि इसका आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ पचासी में किस राजनीतिक दल की स्थापना हुई थी? देखिए कितने मज़ेदार प्रश्न है ये। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किधर है? यहाँ है, ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस अमेरिकी राष्ट्रपति को 2009 में शांति का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको बराक ओबामा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में नई आर्थिक नीति किस वर्ष शुरू की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको उन्नीस सौ इक्यावन, सॉरी उन्नीस सौ इक्यानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बोडोलैंड क्षेत्रीय परिषद किस राज्य में स्थित है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको असम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परमाणु अप्रसार संधि पर किस देश ने हस्ताक्षर नहीं किए? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमेरिका के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला कब किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको 11 सितंबर 2001। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में अब कितने राज्य हैं? तो अभी वर्तमान में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश बता रहे हैं, 8 ये होगा 28 राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वर्ष में विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको उन्नीस सौ पंचानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन है संयुक्त राष्ट्र दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको 24 अक्टूबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंधु जल संधि भारत और निम्न में से किस देश के बीच हुई? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है बर्लिन की दीवार कब बनाई गई थी? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको उन्नीस सौ इकसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्योटो संधि कब हस्ताक्षरित हुई थी? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको उन्नीस सौ संतानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैश्वीकरण किस विचारधारा पर आधारित है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको उदारवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनरेगा कार्यक्रम की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको मनमोहन सिंह द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में प्रतिबद्ध नौकरशाही के विचार का समर्थन किसने किया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको इंदिरा गांधी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सौराष्ट्र क्षेत्र किस राज्य में आता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उल्फा किस देश का एक आतंकवादी संगठन है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भारत का। नेक्स्ट क्वेश्चन है महिलाओं को सार्वजनिक क्षेत्र में काम करने का अधिकार नहीं है, किसने कहा? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको अरस्तु। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर स्थित है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सतलज। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको 8 मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से किसने खुले द्वार की नीति अपनाई? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? चीन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्साय संधि को सबसे पहले किस देश ने छोड़ा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको युगोस्लाविया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई थी? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बिरानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साफ्टा समझौते पर किस वर्ष हस्ताक्षर हुए? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको 2004। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1972 का शिमला समझौता किन दो देशों के बीच में हुआ? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको शिमला समझौता तो भारत और पाकिस्तान के बीच में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है दक्षेश का मुख्यालय कहाँ है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको काठमांडू। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट और अंतिमा क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? 1920, 1945, 1948 या उन्नीस सौ उनचास। तो माय डियर स्टूडेंट, इसका आंसर हम बिल्कुल नहीं बताने वाले हैं, आप हमें बताएंगे कि इसका आंसर क्या होगा। बाकी 100 में आपका कितना सही हुआ है आप हमें कमेंट में बताएंगे। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। बाकी so thanks very much, all the best. फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।